पीपीएफ एक ऐसा इन्वेस्टमेंट है जिसकी maturity 15 साल पे होती है। क्या कभी आपने सोचा है 15 साल बाद आपके पास में क्या ऑप्शन होते हैं? फ्रेंड्स, इस वीडियो में जानेंगे 15 साल बाद पीपीएफ के साथ आप क्या कर सकते हैं, आपके पास में क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं ताकि आपको हो सबसे ज़्यादा मुनाफा। मैं हूं सीए हेमंत और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Ssaral Finance. अगर आप इस चैनल पे नए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं लेके आता हूँ वीडियोज़ इन्वेस्टमेंट के ऊपर में, टैक्स के ऊपर में और फाइनेंस के ऊपर में, जिसमें होता है फायदा हम सभी लोगों का। और एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन भी जरूर प्रेस करिएगा ताकि आप तक ये जानकारी सबसे पहले पहुंचे। 15 साल बाद जब पीपीएफ आपका मैच्योर करता है, आपके पास में दो ऑप्शन होते हैं। पहला, या तो आपके PPF account में जितने भी पैसे जमा हुए हैं आप उसको निकाल के अपनी ज़रूरत के अनुसार यूज़ कर लीजिए, या फिर आपके पास में एक ऑप्शन और होता है कि आप अपने अकाउंट को पाँच-पाँच साल के ब्लॉक में एक्सटेंड कर सकें। यानी जब आपका PPF account 15 साल बाद मैच्योर करेगा और आपको पैसों की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप उसमें से पैसा निकाले ना, बल्कि अपना अकाउंट 5 साल के लिए और एक्सटेंड कर दें। दोस्तों, मैं क्यों एक्सटेंड करने बोल रहा हूं, इसके पीछे एक कारण है, the magic of compounding. PPF में आपको कंपाउंड इंटरेस्ट मिलता है और आप जान के हैरान हो जाएंगे, अगर आप पीपीएफ में हर साल 1.5 लाख रुपए जमा कराते हो 15 साल तक, 15 साल बाद मौजूदा इंटरेस्ट रेट के हिसाब से आपको करीब करीब आपको maturity पे 40 लाख रुपए मिलेंगे। और अगर आप maturity पे ये 40 लाख रुपए ना निकाल के सिर्फ 5 साल के लिए इसको एक्सटेंड कर देते हैं और उन 5 सालों में आप 1.5 लाख रुपए भी नहीं देते हो, तो और आगे 5 साल बाद आपके अकाउंट में 60 लाख रुपए जमा हो जाएंगे। और मजे की बात यह है, और फर्दर आप फिर 5 साल के लिए उसको एक्सटेंड कर देते हो तो आपके अकाउंट में करीब करीब 85 लाख रुपए जमा हो जाएंगे। तो ये है the magic of compounding. तो हमेशा जब भी आपका PPF account मैच्योर हो, डिसीजन इस पे निर्भर रखिएगा कि क्या उस टाइम पे या आने वाले 2-3 साल में आपको पैसों की ज़रूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी। अगर नहीं पड़ेगी तो हमेशा फ़ायदा इसी में रहेगा कि हम PPF account को आगे एक्सटेंड करा दें 5-5 साल के ब्लॉक में। फ्रेंड्स, PPF account को अगले 5 साल के लिए एक्सटेंड कराने में भी दो ऑप्शन मिलेंगे आपको। इन ऑप्शंस के अनुसार या तो आप विद कंट्रीब्यूशन एक्सटेंड कर सकते हैं या विदाउट कंट्रीब्यूशन एक्सटेंड कर सकते हैं। जैसा कि पहले 15 साल में पीपीएफ के अकाउंट में हर साल कुछ ना कुछ पैसे जमा कराना ज़रूरी होता है। मिनिमम 500 रुपये आपको हर साल पीपीएफ में जमा कराना होता है और मैक्सिमम 1.5 लाख रुपए आप PPF account में हर साल जमा करा सकते हो। तो ये मिनिमम अमाउंट आपको हर साल पीपीएफ में जमा कराना होता है। लेकिन 15 साल maturity के बाद अगर आप डिसाइड करते हो कि आपको अगले 5 साल के लिए पीपीएफ को एक्सटेंड करना है, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको विद कॉन्ट्रीब्यूशन एक्सटेंड करना है।
आप अगर चाहें तो विदाउट कंट्रीब्यूशन एक्सटेंड कर सकते हैं, यानी सिर्फ आपको हर साल आपके बैलेंस पे ब्याज मिलेगा पर आपको उसमें पैसे जमा कराने की ज़रूरत नहीं है। और दूसरा ऑप्शन है कि आप विद कंट्रीब्यूशन जमा करा सकते हैं, यानी पहले की तरह मिनिमम पाँच सौ रुपये या मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए तक सोलहवें साल से बीसवें साल तक आप जमा करा सकते हो। और अगर आप ये डिसाइड करते हो कि आपको विद कंट्रीब्यूशन जमा कराना है तो हाल ही में सरकार ने इस फॉर्मेलिटी में एक बदलाव किया है और हमें पहले Form H और Form 4 जमा कराना पड़ता था ये बताने के लिए कि हम विद कंट्रीब्यूशन अपना PPF account आने वाले पाँच सालों के लिए एक्सटेंड कर रहे हैं। ये फॉर्म चेंज हो गया है अब हाल ही में और अब एक कॉमन फॉर्म आ गया है और आपको कॉमन फॉर्म भर के जमा करना पड़ेगा अगर आपको अगले पाँच साल के लिए विद कंट्रीब्यूशन अपना अकाउंट एक्सटेंड करना है। इस फॉर्म में आपको अपना PPF account number लिखना होता है, PPF account आपने कब खुलवाया था ये बताना होता है और पीपीएफ की ओरिजिनल पंद्रह साल बाद maturity date कौन सी है ये बताना होता है। ये बेसिक इंफॉर्मेशन के साथ में आपकी केवाईसी की डिटेल्स लगती हैं। आपको साइन करके ये फॉर्म बैंक में या post office में जमा करा देना होता है और आप पहले की तरह अगले पाँच साल तक PPF account में पैसे जमा करा के अपने पैसों को बढ़ता हुआ देख सकते हो। एक ज़रूरी बात यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं, आपको ये डिसीजन कि आपको अपना अकाउंट एक्सटेंड करना है या नहीं करना है अपने maturity date से एक साल के अंदर लेना ज़रूरी होता है। एक और बात पीपीएफ से रिलेटेड बताना चाहूँगा, PPF account आपने कोई भी डेट पे खोला हो, आपके अकाउंट की maturity पंद्रह साल बाद जो अप्रैल आएगा उस अप्रैल में ही पड़ेगी। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं लेके आता हूँ वीडियोस फाइनेंस के ऊपर में, टैक्स के ऊपर में और इन्वेस्टमेंट के ऊपर में, जिसमें होता है फ़ायदा हम सभी लोगों को।